हेलो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं हमारे बुक का chapter number five pastoralist in the modern world और हमारा आज का टॉपिक है how did the pastoralist cope with this changes. हमने अपने पिछले क्लास में पढ़ा था कि जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट बदलाव ला रही थी तो इन सभी चेंजेस ने किस प्रकार से इन पैस्टलिस्ट लोगों के जीवन को प्रभावित किया था। हमने देखा था कि पैस्चर्स में कमी आ जाती है। इसकी वजह क्या थी? तो दो वजह रहती है। पहला कि गवर्नमेंट ने ग्रेजिंग लैंड्स को कल्टीवेशन लैंड में कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दिया था, और दूसरा फॉरेस्ट एक्ट को जो गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करती है, जिसके तहत फॉरेस्ट का रिजर्वेशन किया गया था, आम लोगों की एंट्री पर रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे। तो इन सभी का परिणाम यह हुआ कि पैस्चर्स लैंड में कमी आ गई। जैसे ही पैस्चर्स लैंड में कमी आती है तो पैस्चर्स में भी कमी आ गई। तो आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि इन सभी चेंजेस को किस प्रकार से पैस्टलिस्ट लोगों ने फेस किया। तो देखिए, गवर्नमेंट ने जो भी बदलाव लाए थे तो हर एक पैस्टलिस्ट लोग, हर एक चरवाहे जो थे, उन्होंने अपने अनुसार से इस चेंजेस को फेस किया। कुछ लोगों ने तो क्या किया कि अपने जानवरों के, मतलब जो उनके नंबर्स ऑफ कैटल्स थे, उनको रिड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। जहाँ पहले सौ जानवर पाला करते थे, अब वहाँ कम जानवर पाल रहे हैं। वजह क्या थी? तो जैसा कि हमने देखा, गवर्नमेंट ने ग्रेजिंग लैंड्स को कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दिया था कल्टीवेशन लैंड में, फॉरेस्ट एक्ट को इंट्रोड्यूस किया था, जिसकी वजह से पैस्चर्स लैंड में कमी आई और पैस्चर्स की कमी हो गई। अब खाना मिलेगा ही नहीं जानवरों को, तो क्या वे सरवाइव कर पाएंगे? नहीं सरवाइव कर पाएंगे। एक वजह और भी थी, गवर्नमेंट ने टैक्स को इंट्रोड्यूस किया था। अब गवर्नमेंट जो है वो जानवरों पर भी टैक्स चार्ज करती थी, प्लस उनके ग्रेजिंग पर भी। तो पैस्टलिस्ट लोगों को क्या था कि उनका बर्डन जो है वो डबल हो गया था। अब उन्हें अपने जानवरों पर भी टैक्स देना है और उनके ग्रेजिंग पर भी। तो जितना अधिक जानवर उतना अधिक उन्हें टैक्स देना पड़ेगा, यहाँ तक कि दोगुना टैक्स देना पड़ेगा। तो इसीलिए उन्होंने क्या किया कि अपने कैटल्स के नंबर्स को कम करना स्टार्ट कर दिया। कुछ लोगों ने तो नए पैस्चर्स लैंड्स खोजने स्टार्ट कर दिए थे। अब देखिए 1947 के बाद क्या हुई, जब इंडिया स्वतंत्र हो जाता है तो उसके बाद क्या हुआ कि जो रायकास थे, ये रायका क्या, रायकास क्या है, तो एक तरीके के पैस्टलिस्ट कम्युनिटी है। और आपको यह बताना है कि ये रायका कम्युनिटी कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो ये जो रायका कम्युनिटी थे, ये लोग पहले क्या किया करते थे?
कि सिंध में जाते थे और वहाँ पर अपने जानवरों को चराया करते थे, फिर वापस से आ जाते थे। अब जैसे ही 1947 के बाद ये लोग सिंध नहीं जाते थे। क्यों नहीं जा सकते थे? ये वजह यह थी कि इंडिया और पाकिस्तान का बंटवारा हो चुका था, पॉलिटिकल बाउंड्रीज आ गई थी इंडिया और पाकिस्तान में। सिंध जो है वो पाकिस्तान में है, तो अब ये राइका कम्युनिटी अपने जानवरों को लेकर सिंध नहीं जा सकते थे वहाँ अपने जानवरों को चराने के लिए। तो इसी कारण से उन्होंने क्या किया कि अब नए पैस्चर लैंड खोजना स्टार्ट कर दिया। तो वे लोग मूव कर कर आ जाते हैं हरियाणा की ओर, जहाँ पहले सिंध जाया करते थे, अब वे लोग अपने जानवरों को हरियाणा लेकर जाते हैं, वहाँ चराते हैं। अब हर एक कुछ जो पैस्टलिस्ट, जो अमीर पैस्टलिस्ट लोग थे, जो रिच थे, उन्होंने क्या किया कि अब वे लोग सेटल्ड होना स्टार्ट होना स्टार्ट कर देते हैं, अपने नाम पर ज़मीन खरीदते हैं और वहाँ सेटल हो जाते हैं। जो वो नोमैडिक लाइफ जो जिया करते थे, घुमक्कड़ वाला, एक जगह से दूसरी जगह मूव करना, उसको छोड़ देते हैं और ज़मीन खरीद कर एक सेटल्ड लाइफ जीना स्टार्ट कर देते हैं। उन जो जानवरों को पाला करते थे, चरा चराया करते थे, वो सभी काम को छोड़ देते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, लैंड्स की खेती बाड़ी करते हैं। कुछ लोग तो ट्रेडिंग करना भी स्टार्ट कर देते हैं, अपना बिजनेस स्टार्ट कर देते हैं। तो वहीं दूसरी ओर पुअर पैस्टलिस्ट लोग जो गरीब थे, वे लोग क्या करते थे कि जो मनी लेंडर्स होते थे, जो उधार पे पैसे देता है, उनसे पैसे बोरो कर कर अपना जीवन यापन करते थे। बहुत से पैस्टलिस्ट लोग तो लेबर्स बन गए थे, कहीं फील्ड में कहीं काम कर रहे हैं तो कहीं छोटे मोटे शहर में, जहां उन्हें जैसा काम मिल गया वे लोग उस तरीके के काम को कर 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 अपना जीवन यापन करते थे। हालांकि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी आज भी आप देख सकते हो कि आज भी बहुत से लोग जो हैं वो पैस्टलिस्ट लाइफ जीते हैं, घुमक्कड़ वाली ज़िंदगी जीते हैं। हालांकि कुछ पैस्टलिस्ट लोग सेटल होना स्टार्ट कर देते हैं, कोई कोई लोग तो लेबर्स बन जाते हैं, वर्कर्स की तरह काम करते हैं। फिर भी आज आप बहुत जगह ऐसे देख सकते हो कि पैस्टलिस्ट लोग हैं, वे लोग वही अपना पैश घुमक्कड़ वाला जीवन ही जीते हैं। वे लोग क्या करते थे, देखिए, जब एक जगह पर जब उनके लिए पैस्चर लैंड्स की कमी हो गई या फिर उन्हें नहीं मिल पाता था, तो वे लोग क्या करते थे कि दूसरे जगह जाते थे नए पैस्चर लैंड की खोज में, या फिर अलग अलग स्ट्रैटेजी अपनाए किसी भी तरीके से, मगर अपना जीवन वही पैस्टलिस्ट लाइफ को ही उन्होंने कंटिन्यू किया। या तो उनके पास ऑप्शंस थे, जब गवर्नमेंट ने।
रिस्ट्रिक्शंस लगा दी। तो जो पेस्टल लैंड्स जहाँ वो लोग पहले ग्रेस कराते थे अपने जानवरों को, अब वहाँ नहीं जा सकते थे, तो उन्होंने नए पेस्टल लैंड्स की खोज करना स्टार्ट कर दिया। या फिर किन किन्हीं ने तो अपने जो कैटल्स के नंबर्स थे उसमें कमी करने लगे, रिडक्शन करने लगे। अब समय के साथ जैसे जैसे बदलाव आ रहे थे तो इन चरवाहे लोग ने भी उस बदलाव को अपने, उस बदलाव के अनुसार अपने आप को बदलना स्टार्ट कर दिया। हालांकि आज भी बहुत से इकोनॉमिस्ट लोगों का मानना है, इकोलॉ-, इकोलॉजिस्ट लोगों का मानना है कि ड्राई रीजन्स में, पहाड़ी क्षेत्र में आज भी बहुत से लोग जो हैं वो पैस्टलिस्ट लाइफ जीते हैं, ये नोमैडिक लाइफ जीते हैं। ये तो हमने पढ़ लिया कि इंडिया में किस तरीके से इन पैस्टलिस्ट लोगों ने, चरवाहे ने अपना जीवन यापन किया, क्या उनकी कंडीशन रहती है, किस तरीके से कॉलोनियल गवर्नमेंट के टाइम उनका कंडीशन था, उन्होंने किस तरीके से इस सारे चेंजेस को फेस किया। अब ऐसे ही दुनिया में हर जगह चरवाहे रहते थे, तो हर जगह उनकी कंडीशन अलग-अलग थी। तो हम अपने नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कि अफ्रीका में पैस्टलिस्ट लोगों की क्या कंडीशन थी। I hope आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। हम अपने नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। हमारे इस चैप्टर के नोट्स का पीडीएफ आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।